Dear students, good morning. कल के अध्याय को हम आगे बढ़ाते हैं। कल हमने आपको affirmative sentence, negative sentence, interrogative sentence में टैग टाइप क्वेश्चन बताए थे। आज हम बात करेंगे डब्ल्यू टाइप क्वेश्चन की। सेकेंड हेडिंग लिखेंगे डब्ल्यू टाइप क्वेश्चंस। ऐसे प्रश्नवाचक वाक्य जिनका हिंदी अनुवाद करने पर प्रश्नवाचक शब्द कब, कहाँ, क्या, क्यों, कौन, कैसे आदि। तो प्रश्नवाचक शब्द कब, कहाँ, कौन, कैसे आदि वाक्य के मध्य में आते हैं। टैग टाइप क्वेश्चन में आपने पढ़ा था क्या शब्द वाक्य में सब प्रारंभ में आता है, यहाँ क्या है वाक्य के मध्य में ही सब प्रश्नवाचक शब्द आते हैं और जिनका उत्तर एस या नो में नहीं दिया जा सकता है, डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चंस कहलाते हैं। इनको हम डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन कहते हैं। एग्जाम्पल देखें, जैसे what is your name, what is your name, तो इसका अर्थ हुआ आपका नाम क्या है। तो यदि कोई आपसे कोई क्वेश्चन करता है व्हाट इज़ योर नेम, तो इसका आंसर आप एस या नो में नहीं दे सकते। नेक्स्ट क्वेश्चन इसमें लिखा हुआ है एग्जाम्पल में, where is your cow, where is your cow, आपकी गाय कहाँ है। तो जहाँ आपकी गाय होगी आपको बताना पड़ेगा मेरी गाय वहाँ पे, मेरी गाय घर पर है। आप इसका उत्तर यस या नो में नहीं दे सकते। तो डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चंस इनको क्यों कहा जाता है, इसके लिए भी नोट्स में देखेंगे आप तो हम आपको समझाएंगे कि क्यों इनको डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन कहते हैं। टैग टाइप क्वेश्चन आपके जो हैं नोट में देखें, टैग टाइप क्वेश्चंस में सहायक क्रियाएं is, am, are, was, were, do, does, has, have, had, will, shall, can, could, may, might, would, should आदि ये वाक्य के आरंभ में आती हैं, इनसे वाक्य प्रारंभ होते हैं। परंतु डब्ल्यू टाइप क्वेश्चन में प्रश्नवाचक शब्द पहले आते हैं। अब देखिए पहला वर्ड देखिए डब्ल्यू एच ओ, इसकी स्पेलिंग है डब्ल्यू एच ओ हु, तो इसमें डब्ल्यू एच आया। व्हाट, इसकी स्पेलिंग देखें डब्ल्यू एच ए टी, इसमें भी डब्ल्यू एच है। When, W H E N, where, W H E R E, why, W H Y, which, W H I C H, whom, W H O M, whose, W H O S E. इतने आपने प्रश्नवाचक वाक्य देखे, सब में डब्ल्यू एच कॉमन है, सब में डब्ल्यू एच आया हुआ है। एक वर्ड ऐसा है इसमें एच पहले है और डब्ल्यू लास्ट में है। देखिए हाउ, एच पहले है, एच और डब्ल्यू, डब्ल्यू लास्ट में, इसलिए इनको डब्ल्यू एच टाइप क्वेश्चन भी कहा जाता है और यही वाक्य के आरंभ में आते हैं। तो आपने टैग टाइप क्वेश्चन पढ़ा था, ऐसा नो टाइप क्वेश्चन पढ़ा था, उनमें और उनमें अंतर यही है कि वह टैग टाइप क्वेश्चंस सहायक क्रिया से आरंभ होते हैं, परंतु डब्ल्यू टाइप क्वेश्चंस प्रश्नवाचक शब्द who, what, when, where, why, which, whom, whose, how आदि से आरंभ होते हैं। अब आपका नेक्स्ट sentence है Imperative sentence. Imperative sentence आदेशात्मक वाक्य, ऐसे वाक्य जिनसे आदेश, निवेदन, प्रार्थना, सलाह आदि का भाव प्रकट होता है, आदेशात्मक वाक्य कहलाते हैं। इन वाक्यों की भी एक विशेषता होती है कि इन वाक्यों में कर्ता यू, वाई ओ यू यानी तुम, तो कर्ता यू छिपा रहता है, उसे लिखा नहीं जाता। जैसे एग्जाम्पल देखें, पहला एग्जाम्पल है गो देयर, वहाँ जाओ, तो आदेश दिया गया यू गो देयर होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर यू छिपा हुआ है, हिडन है। अगला sentence देखें, please give me your pen, please give me कृपया मुझे दें, योर पेन अपना कलम, कृपया मुझे अपना कलम दें। नेक्स्ट एग्जाम्पल है नेवर अब्यूज एनीबॉडी, कभी किसी को गाली मत दो। Next example let us go, आओ चलें, टू सी ए मूवी, एक चलचित्र देखने चलें, पिक्चर देखने चलें। तो आपने देखा कि इस आदेशात्मक वाक्य अफर्मेटिव थे, जो एग्जाम्पल हमने आपको दिए थे, और निगेटिव दोनों प्रकार के होते। आदेशात्मक वाक्य अफर्मेटिव और निगेटिव दोनों ही प्रकार के होते हैं। निगेटिव होने पर इनमें डू नॉट, डोंट या नेवर का प्रयोग अवश्य होता है। नेक्स्ट sentence आपका है exclamatory sentence. Exclamatory sentence विस्मयादिबोधक वाक्य। तो ऐसे वाक्य जिनसे अचानक हृदय के उद्गार, उद्गार का अर्थ होता है विचार, जिनसे अचानक हृदय के विचार, और विचारों में कौन से? हर्ष, दुख, आश्चर्य आदि प्रकट होते हैं, विस्मयादिबोधक वाक्य कहलाते हैं। इनमें मार्क ऑफ एक्सक्लेमेशन यानी विस्मय सूचक चिन्ह, इन वाक्यों में विस्मय सूचक चिन्ह अवश्य लगा होता है। जैसे एग्जाम्पल में देखें, प्रत्येक वाक्य में विस्मय सूचक चिन्ह लगा हुआ है। पहला है हुर्रा, इसके बाद विस्मय सूचक चिन्ह लगा हुआ है। वी ओन द मैच, हम मैच जीत गए। अगला एग्जाम्पल है एलास, उसके बाद में विस्मय सूचक चिन्ह लगा हुआ है। सी डाइड, एलास दुख है कि वह मर गई। How beautiful the rain is, वर्षा कितनी सुंदर है। तो सभी वाक्यों में आप देखें विस्मयबोधक चिन्ह लगा हुआ है। इसके बाद आपका लास्ट sentence जो है वो ऑप्टेटिव sentence है। ऑप्टेटिव sentence इच्छा सूचक वाक्य, ऐसे वाक्य जिनसे आशीर्वाद, शाप या तीव्र इच्छा का भाव प्रकट होता है, इच्छा सूचक वाक्य कहलाता है। इन वाक्यों में भी विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा होता है। क्या लगा होता है? विस्मयादिबोधक चिन्ह लगा होता है। अब पहला एग्जाम्पल देखें, मे यू लिव लॉन्ग, आप दीर्घायु हों। मे यू लिव लॉन्ग, आप दीर्घायु हों, तो एक आशीर्वाद है। नेक्स्ट है may you go to hell, नर्क में जाओ तुम। इसी को अगर हम देहात की भाषा में करें तो क्या बोलते हैं वो, भाड़ में जाओ तुम, तो नर्क में जाओ तुम, ये श्राप है। अगला जो एग्जाम्पल हमने लिखा है वो है may you all get first division, आप सभी को प्रथम श्रेणी प्राप्त हो। ये क्या है? ये हमारी इच्छा है कि आप सभी को फर्स्ट डिवीजन प्राप्त हो। तो आपने जो आपका पहला chapter sentence and its kinds, इसको विधिवत अध्ययन कर लिया है। अब इसके बाद हम अगला chapter parts of a sentence, parts of a sentence ये नेक्स्ट वीडियो में आप लोग पढ़ेंगे।